और दोस्तो स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में तो दोस्तो आज से इडूटेडिया का जो बिहार द्रोगा का दस प्रैक्टिस अताया है उसी का आज से हम लोग सलोसन देखेंगे तो दोस्तो चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को सस्काइब कर लिजे अगर इसका पीड सिंदुगाटी सव्याता के बारे मिन में से कौन सा कथन सत्य है तो सिंदुगाटी सव्याता के लोग कपास के उत्पादन करने वाले पहले व्यक्ती थे तो यह आपका सही है सिंदुगाटी सव्याता ग्रामिन सव्याता थी यह गलत है सिंदुगाटी सव्याता एक सहरी यहां के लोग के वल चावल की खेती करना जानते थे नहीं यहां के लोग चावल का पास जो इतियादी का खेती करना भी जानते थे तो इसमें से अपना सही उतरब का अप्सन नमर ए हो जाएगा अगला प्रसने कि जैन धर्म के तिरी रतन कौन कौन से है तो जैन धर्म के तिरी रतन में सामिल आपको बताना है तो जैन धर्म के तिरी रतन में आपका स्यम्यक दर्शन, समयक ज्यान और समयक आचरन हो जाएगा आप से कभी कभी पूछ दता है कि स्यादवाद एक सब्द देगा किस धर्म से समझत Q 8 निसीर निडिक है कैवल्या के पंच वरत्त कि तिर्धंकर यह सबकिस्ट धर्म से सम्दित है तो जैन धर्म से सम्दित है और पंच बरत या महावीर ने इसको लागू किया थे जब कि जो चार आसरम जो सुनते हैं वो अपका पर सुनात ने उसको लागू किया था अगला पसने कि चोल अभिलेखों के अनुसार जैन संस्थानों को दान में दी जाने वाले जो था या गैर ब्रहमनों को अनुदान में दी जाने वाली भूमी को कहते थे और साला भोग या बिद्याले को जो दान में दी जाने वाली भूमी उसको साला भोग कहा जाता था और ब्रहमन दे जो ब्रहमनों को दान में दी जाने वाली भूमी को ब्रहमन दे कहा जाता था तो विसाखदत के दोरा लिखे गए मुद्राराक्षा ये आपका संस्क्रीत भासा में लिखी गई है जबकि आपसे पूछे कि इसका हिंदी में रुपांत्रान या अनुमात किस ने किया था तो भारतेंदू हरिस्चन के दोरा किया गया था अगला पसमें कि निमलिकित में से किस सासक के सासनकाल में भारत का पहला रुपया मुद्रित हुआ था और इनको सेर खा के उपधी बहार खा लोहानी के दोरा दिया गया था और सेर सासूरी चौशा का यूद और बिलगराम के दोनों के यूद में हुमायो को हरा दिये थे और सेर सासूरी ग्रांट रैंक रोड का भिनिनवार कर आये थे और 1541 इस्वी में सेर सासूरी ने पटली पुत्र का नाम बदल कर पटना स्थापित किया था और इसकी मिर्टू कलिंजर मद परदेश में हो गई 1545 इस्वी में और उस समय वहां का सासक कलिंजर का कीरत सी था कौन था कीरत सी यह भी बात याद रखिएगा अगर आपस नहीं कि निमली कित में से किसके सासनकाल में मुगलो और मराठो के बीच द्वांद प्ररम्भ हुआ था तो यह हो जाएगा और अरंग्जेब मुगलो और मराठो के बीच द्वांद उत्पन हुआ था और अरग्जेब की मिर्टू 707 इस्वी में हो जाती है ये बार बार को जन पुछा जाता है और जहांगीर के ससनकाल में नियाई की जंजीर के नाम से जहांगीर के ससनकाल को जना जाता है और इसके ससनकाल को चितर कला का भी जनक कहा जाता है और हिंदी का स्वार्नियूग अक अस्तानिय स्वसाशन का पिता लौड रीपन को माना जाता है अगर आपसे प्राचीनकाल में पुछे तो चोल काल में भी चोल काल अस्तानिय स्वासासन और नौ सैनिक के लिए परसीद था ठीक है और भात का पर्थम वैस्टा है लॉड कैनिंग को मन जाता है और इसी किसासन कल में 1857 की करांती होती है चलिए अगलापस ने कि बिटी समराज में अवद का बिलय हुआ था तो बिटी समराज में अवद का बिलय कुसासन का आरोप लगा कर लॉड डॉल होजी ने 1856 में इसको मिला लिया था बिटी समराज में और लॉड डॉल होजी अवद को चेरी के समान समझता था और लौट डलहोजी नहीं डॉक्राइन आफ लेप्स गोध निसेद अधिकार ये लागू किया था इसको डॉक्राइन आफ लेप्स कहते थे व्यागपत सिधान कहते थे उसी के तहथ 1856 में आवद को कुछासन का रोप लगा के लगाया और डॉक्राइन आफ लेप्स के अनु नेतरुत किया था तो बंगाल विभाजन 1905 में लॉड करजन के ससनकाल में हुआ था उस ब्रोध में हुए अंदोलन का नेतरुत सुरेंदर नाथ बनरजी ने किया था अगला पसने कि किस बेक्ती ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट पिता कहकर संबोधित किया था तो महात्मा गांधी को राष्ट पिता कहकर संबोधित करने वाले बेक्ती का नाम है सुबा अचन भोस ठीक है अगला पसने कि सत्य सुदक समाज के असपना किस कब हुई थी और किस ने किया था तो सत्य सुदक समाज के असपना जयोतीबा फूले के दवरा 1873 इसमें किया ग अगला पसने कि अटाला देवी महजित का निर्मान की सासक के दवरा किया गया था तो अटाला देवी महजित का निर्मान इबराहिम सास्वरकी के दवरा किया गया था और अटाला देवी महजित यह कहा है जौनपुर में है और जौनपुर को भरत का सिराज कहा जाता है भर अलावदीन के समय और अलावदीन खिल जी या बजार नियंतरन परणाली और आस्थाई बेतन और सेनिकों की हुलिया लिखने की पर्था सभी यहीं अलावदीन के सासनकाल में शुरु हुआ था अगलावदीन की भारतिय समिधान अपने नगडिकों को 10 की समानता का वचन देता है तो समानता दो परकार का परतिष्टा और आसर की समानता परदान करता है और समानता का अधिकार 14 से 18 अनुछेद में है आठिकिल 14 से 18 में है जबकि नयाय तीन परकार का देता है समाजिक नय आर्थिक ने याए और राजिन्तिक ने आए अगर आपस नाए कि निमलिकित में से कौन के समिटि ने मुल कर्तवें को समिधान में समिलित करने का सुझाव दिया था तो मुल कर्तवे मुल समिधान में संख्या इसकी जीरो थी जब की बैलिस्वा समिधान संसोदन 1976 के तहट और जो 42 समिधान संसोदन हुआ 1976 में तो मुलक करतवे की संख्या उसमें 10 हुआ करती थी जबकि वर्तमान में मुलक करतवे 11 है जो 86 समिधान संसोदन 2002 में जो सिक्षा के अधिकार को भी मुलक करतवे की सिरेनी में लाया गया तो अभी वर्तमान में मुलक करतवे की संख्या कित के लिए एक चैतर को शुजित चैतर के रूप में घोसना करने की सकती किस के पास होती है तो या राश्ठपती के पास होती है अगला पज़ना कि गराम सभाने में से कौन सामिल होता है तो गराम सभंए में वैसопि वैसभी बेक्ति सामिल होते है जिनका नाम गाओ बिशिस में पंचायत के मतदाता सुचि में सामिल होते हैं वो सभी ग्राम समा में सामिल होते हैं अगला परसने कि समिधान का निम्न में से कौन सा संसोधन केंद्र तथा राजियों में मंत्री परिशत के मंत्रियों की अधिक्तम संख्या सिमित करता है तो अधिक्तम संख्या भहुत इंपोर्टन है या कोचन पुछ सकता है, तो यह हो जागा एक क्यानवव समिधान सौन सोदन जो 2003 में हुआ था, इसमें मंत्रियों कि अधिक्तम संख्या लोग सभा और राज सभा में 15% से अधिक नहीं हो सकती है, ठीक है, 15% से अधिक नहीं हो स राज लोग से वायोग है, बीत आयोग है, लेकिन नीती आयोग या आपका समयधानिक संस्तान नहीं है, या गयर समयधानिक है, जिसके या आपका इसका सपना एक जनवरी 2015 को हुआ था, इसका फूल फर्म नेशनल इसेचूर्स ट्रंसफोर्मिंग फूर इंडिया होता है, और सुभर मन्याम कौन है, बी भी यार सुभर मन्याम है, ठीक है, अगला पसने कि 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कर्यपाली का परसद की उप सभापती कौन थे, तो जो 1946 इसे में निर्मित अंतरिम सरकार में कर्यपाली का परसद की उप सभापती कौन थे, तो इसका सही उतर जाएगा जो आलन नेहरू थे अगर आपास नहीं कि भरत्याइज जालत किस अनुखेद में किनसासित के लिए उच्छ नियलए और ले का परधान अनुखिद 241 कि तहट आपका अनुछेद 32 के तहट रिट जारी करता है सुप्रीम कोट और हाई कोट 326 के तहट रिट जारी करता है अगला पास नहीं कि लोगसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है तो लोगसभा के स्पीकर का जो निर्वाचन होता है वह कैसे होता है तो लोग सभाक के सभी सदस्यों के दोरा होता है और वरतमान में लोग सभाक के अध्यक्ष ओम बिरला है कौन है? ओम बिरला और यह कोटा से सांसद है कहां से है? कोटा से सांसद है अगला पास नहीं कि निमलिखित में से कौन से मामले उच नियाले और उचतम नियाले की अधिकारिता में आते हैं तो उच नियाले और सरोच नियाले की अधिकारिता में कौन आएगा तो मुल अधिकार के परिवर्तन का जहां बात आएगा या हाई कोटर सुप्रीम कोट दोनों की अधिकारिता में आएगा अगला पसने कि स्वार्न चत्रभोज एक विसिष्ट छेत्र है जो मादक द्रवयों की तसकरी के लिए परसीद है गोल्डेन ट्रेंगल तो निम्न में से इस देश का कौन सा भाग नहीं है अगला पसने कि अंतराष्टिय परवासी दिवस कम मना जयता है तो अंतराष्टिय परवासी दिवस आपका 18 दिसंबर को मना जयता है जबकि रश्टिय परवासी दिवस नौ जनवरी को इसलिए मना जयता है क्योंकि इसी दिन नौ जनवरी दुहजार नौ जनवरी 1915 को डक्षिन अफिरका से गांधी जी वापस लोटे थे और या कब से मना जयता है तो या 2003 से मना जयता है जबकि 24 दिसंबर को रश्टिय परवासी दिवस नौ जनवरी को डिवस मना जयता है यह याद कर लिजेगा दोस्तों अगला प्रसद्न है कि लोसूंग तेहवार कहां का परसित तेहवार है तो सी किम का एक परसित तेहवार है और सी किम में लेप्चाً जनजाती निमाज करती है और उनिक्स कपर सिक कितना परतिसत होना चाहिए तो प्रस्तितिकी संतुलन बनाया रखने के लिए भारत में जो वन च्छत चाहिए न वह 33.33 परतिसत होना चाहिए वरत्मान में में कौन सुमेलित नहीं है एक तरफ जयम मंडल रख्षी छत है और एक तरफ इसका स्थापना मर्स है तो सिमली पाल का स्थापना 1984 में होता है सही है जो ओडिसा में है कंचन जैंगा का स्थापना 2000 में नहीं होता दो हजार इस भी में होता या आपका सिकिम में है नोकरेक या मेखाले में 1988 में इसका स्थापना होता पन्ना 2001 में होता सही है तो आपका सुमेलित नहीं है और सबसे पहला जयम मंडल रख्षी छत्र निल गिरी इसका स्थापना 1986 में हुआ था निला पस ना कंतने систем परकासित करने माला पहला जो हाई कोट है यह आपका किरल हाई कोट है जब कि निनाय परकासित करने माला लाइफ देखाने माला जो हाई कोट अगर पुछे लाइफ परकासन करने माला लाइफ टेलीकास्ट करने माला तो आपका गुजरात हाई कोट हो जाएगा लाइफ और प अगला पसने कि स्वभध को करें खीषर का याय। वाला एक ससता सिवा देश आपका टोगा है कौन है टोगा है जिसका आएलो का मुख्याले का है तो जे नेवा में है का है जे नेवा अगला पास नहीं कि विशु हिंदी समय लन दुजार ते जिसका आवयोजन फीजी में किया गया था इसमें भारत के तरफ से कौन किसने परत सेनवरी को मनाया जाता है और अस्टिडिय हिंदी द्वस 14 सेप्टेंबर को मनाया जाता है पहली बार 1903 इसमें मनाया गया था अगरा प्रसने कि भारत सरकार ने भुकम परभावित छेत्र तूर्की तसा सिरिया की मदद के लिए कौन सा आप्रेशन चलाया था तो उसका ना इसमें अमेरिका अगला प्रसने की बीत वर्स 2023 के दोरान देश का जीडिपी विकास दर रहने का अनुमान है तो कितना रहने का अनुमान है जीडिपी तो यह 6-6.8% के बिच में रहने का अनुमान है और जीडिपी का फुल फॉर्म ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यान निए शकल घरे ले उत्पाद होता है और अगला परसने कि दूद उत्पादन में भारत का अस्थान विशु में कौन सा है तो दूद उत्पादन में भारत का अस्थान विशु में पहला है जब कि अगर पुछे कि भारत में पहला अस्थान किस राज का है तो पहला राज अस कपान का है दूसरा उतर-परदेश का है और तिसरा मध्ध-परदेश का है ठीक है छले में अगला पसमे है और दूध से जो पुछे का नाम अगर पुछे का तो फ्रांटlang को माला जाता है अगला कि अर्जुन पुरसकार 2022 से समानित सूस्री अंसु का समद्ध किस खेल से है तो सूस्री अंसु का जो समद्ध है या कुस्ति से है अगर आप से पूछे कि अर्जुन पुरसकार से समानित पर्थम किर्केटर का नाम क्या है तो सलीम दुरानी सलीम दुरानी जिनकी हाली में मिर चुना गया है तो 2023 में Grammy पुरसकार में Album of the Year किसे चुना गया है तो यह चुना गया है Harry House को Harry House Album of the Year चुनाया है Grammy पुरसकार में ठीक है जबकि आपका Record of the Year About Demand Time को और Song of the Year Just Like That को चुना गया है अगया पुरसथ पुरसक Victory City के ले खक कौन है तो Victory City के ले खक सलमान रस्दी क्या था तो 200 Cancer दिवस 4 फरवरी को मना जाता है ठीक है और इसका थिम 2023 में था Close the Care Gap है और Cancer वाइरस से होता है ठीक है अगला पस्थने की Stitch of Knowledge को अस्थापित किया गया है कहां पर तो Stitch of Knowledge को महराश्ट के लातुर में अस्थापित किया गया है और आपका एक आपसे पुछता है कि Statue of Equality जो समानता दिवस तमिलाडू मनाने का गोशने किया है तो Statue of Equality कहां है तो यह तमिलाडू में है और वह किसकी मुर्ती है तो रामानूज की Statue of Believe या राजस्तान में भगवान सीव की मुर्ती है उसमें अगला पस्थन है कि जनवारी 2023 में आये रिपोर्ट के अनुसार 2022 में भारत का सबसे परदुसित सहर कौन सा है तो 2023 में जो रिपोर्ट आया है 2022 में सबसे भारत का परदुसित सहर नई दिली है चलिए अगला पस्थन देख लेते हैं कि निमलिकित्स परसनों में से कौन सही सुमेलित है तो एक तरफ राज है एक तरफ उसके राजपल दिये हुए है तो और उनाचल परदेश के केरी पर नाइक सही है मिखाले के फागु चहुआन सही है जरखंड के सीपी राधा किस नंसाई है जबकि महराष्ट के गनेसी लाल नहीं है कौन है रामेस बैस है ठीक है और गनेसी लाल कहां के है तो उरिसा के है गनेसी लाल उरिसा के राजपल है अगला पस्थने की हाली में तूलसी दास बलराम का नीधन हो गया है तुलसी दस बल्लाम का निधर हो गया है जिनका सबन्द किस छेतर से है तो या इनका सबन्द खेल छेतर से है और भारतिय परतिय असपर्धा आयो के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है तो भारतिय परतिय असपर्धा आयो के नए अध्यक्ष उसमें संगीता वार्मा थी और अत्मान में कौन है राउनित कौर है अगला पतने कि अंतरस्टिय धर्म धम समिलन का उदगाटन कहां किया गया तो यह किया गया भोपाल में मध परदेश में और हाली में द्यानन सरसती की कौन सी जयनती मनाई गई है तो द्यानन सरसती की जयनती मनाई गए हाली में दोसवी जयनती और दयान सरसती नहीं बेदो की और लोटो का नारा दिया था और इनके पुष्टक का नाम है सत्यार्थ परकास और इन्होंने 1875 रिस्पी में आरे समाज की अस्तपना की थी अगला पसने की हाली में किसके द्वरा दुनिया का सबसे लंबे प्लेटफर्म का उद्गाटन हुबली में किया गया है तो उस प्लेटफर्म की लंबाई डेर किलोमीटर है और यह नेन्द मोदी के द्वरा उद्गाटन किया गया है और नेपाल के नए राष्टपती कौन ब डेल बने है ठीक है और वहां के अभी पर्धान मंत्री है पुस्प कमल दहल पर चंड है अगला पसने और हाली में नेपाल ने एसियन गिम्स में अगला पसने कि महाराष्ट भुसनपुरस के अगला पसने कि महाराष्ट भुसनपुरस कि महाराष्ट भुसनपुरस कार से अपस भुसनपुरस कारी को समानित किया गया है अगला पसने कि बंदे भरत ट्रेन का संचलन करने वाली पहली महिला ड्राइबर कौन बन गई है तो बंदे भात्र ट्रेन का संचालन करने वाली पहली महिला ड्राइबर सुरिखा यादव बन गई है और जो ट्रेन चली थी दिली से कहां तक बना रस तक चली थी और रभी फसल की बुवाई कब की जाती है तो रभी फसल में गेहूं आता है तो गेहूं सरसो तो रभी फसल की बुवाई अपका अक्टूबर और नवंबर तक हो जाती है अगला पसने कि जूट उत्पादन में अगरानी राज कौन सा है तो जूट उत्पादन में अगरानी जो आपका राज है इसमें पच्छी मंगाल है और पच्छी मंगाल चावल के उत्पादन में भी परतमस्तान है ठीक है और चाय में ओसम है रबर में केरल है, नारियल में केरल है मुंग फली में गुजरात है अगला पसने कि किस भारतिय राज की अधिक्तम सीमा मैनमार से लगती है तो सबसे अधिक्तम जो सीमा है मैनमार से और नाचल परदेश की लगती है ठीक है? अगला पसने की भात के उत्री मैदानों में सित्रितु में वर्षा होती है तो उत्री मैदानों में सित्रितु में वर्षा पक्षमी भी छोब के कारण होती है और कॉफी पोर्ट के नाम से किसे जाना जाता है तो कॉफी पोर्ट के नाम से सेंटोस को जना जाता है जो ब्राजील में है और ब्राजील में कहवा के बगान को फैजेंडा के नाम से जना जाता है और सबसे दा कॉफी ब्राजील में ही होता है अगला पसने की नंदा देवी चोटी किस हिमालाय का भाग है तो नंदा देवी चोटी है जो उत्राखंड राज में है या आपका कुमाउ हिमालाय का भाग है तो चलिए इसका और अप्सन देख लेते हैं जैसे पंजाब हिमाले है या सिंदू और सतलज नजी के बीच में है नेपाल हिमाले है आपका काली और तिस्ता के बीच में है और सम हिमाले तो या तिस्ता और दिहांग के बीच में है और कुमाओ हिमाले है या सतलज और काली के तो नांदा देवी परवत इसी के बीच में इस्दित है अगला पसने कि दिवपो का समूल लक्ष दिफ है या किस से निर्म बना हुआ है तो दिवपो का समूल लक्ष दिफ है या परवाल दोड़ा निर्मित है और दुनिया में सबसे बड़ा जो परवाल भीती है वो आपका ग्रेट बेरियर एफ जो अस्ट्रेलिया में है अगला पसने कि दूध गंगा निमली खित्म से किसकी सहाइक नदी है तो दूध गंगा या जेलम की सहाइक नदी है और जेलम से सनाग जील से निकलती है अगला पसने कि भार का एसाइ मातरक क्या होता है तो भार का एसाइ मातरक निउटन होता है अगर आपास नहीं कि निमलिखित में से कौन सा यांत्र समुद्र के अस्तर से उपर की वस्तुओं को देखने के लिए पंडूबी में पर्योग किया जाता है तो पंडूबी में पर्योग पेरियस्कोप का करते हैं और ऐनिममोमिटर से हवा का गत्या वेग में पाजाता है पाइरोमिटर से दोर की वस्तुओं का ताप मापा जाता है और ओडोमिटर से चलती हुई गारी या पहियो की स्पीड मापी जाती है अगला पसने कि यदि कार्ज का मान धनात्मक हो तो जिस निकाय पर कार्ज हो रहा उस पर उसका क्या परभाव परेगा तो जिक कार्ज का मान धनात्मक है तो उसमें जो कार्ज होगा उसमें उर्जा की बिर्धी हो जाएगी अगला पसने कि यदि दो कनों के बीच की दूरी बढ़ जाती है तो इनके बीच गुर्थवा कर्शन बल पर क्या परभाव परता है तो आप जानते हैं कि A बराबर G M1 M2 by R² होता है ठीक है तो यहाँ R² इसके क्या है अनुप कर्मानुपाती है तो दूरी बढ़ेगा तो गुर्थवा कर्शन क्या हो जाएगा कम हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा कम हो जाएगा अगला पसने कि उत्छेपबल और भार कार्ज कैसे करते हैं तो उत्छेपबल नीचा से उपर की तरफ लाएगा तो यहीं इसका विश्यस्ता नहीं है अगला परिवर्तन है कि निमलिखीत में से कौन सा विकल्प रसाइनिक परिवर्तन है तो रसाइनिक परिवर्तन जिसमें से कोई वस्तू फिर उसी आवस्ता में नहीं आ सकता है तो दूद या ये अपका रासानिक प्रिवर्तन है जिसमें लेक्टो बैसीलस नमक जिवानू करज करता है है अगला पसने कि निम्लिकित में से किस ने परमानू की ओविभाजिता के बारे में बताया था तो परमानु और विभाजी है या सबसे पहले जॉन डाल्टर ने बताया था बाद में इनका जो कसन था वो गलत सावित हो गया अगर आपस नहीं कि निमलिक्षित में से कौन सा समाने ताप पमान पर दरब आवस्था में रहता है तो यह आपका गैलियम रहता है अगर आपस नहीं कि निमलिक्षित में से कौन किसी धातु का इलेक्टानिक बिन्यास नहीं है तो एक, दो और तीन किसी संख्या के लाश्ट में रहेगा तो वो अपका धातु होगा तो ठीक है तो ये आपका 5-6, 7 ये आधातो होता है तो आपका B हो जाएगा, ये आपका अधातू है इसका उपयोग ज़्यादा तर खाद बनाने में कहता है अगरापस्ट सने कि निम लिक्षित में से किसे एक्ततो के भार की तुला में एक मुल बिसेस्ता माना जाता है तो किसी एक ततो के भार की तुल्ला में मुल विसेस्ता मना जाता है तो आपका परमानु कर्मांख हो जाएगा अगला पसने कि अक्सिकरन परतिकिरिया में निमलिकित में से क्या होता है तो अक्सिकरन परतिकिरिया में क्या होता है अगला पस्थने कि यादि किसी लवन का पी एच मान सुन हो तो वह लवन कैसा होता है तो लवन का पी एच मान अगर सुन है तो बहुत ही सक्तिसाली अमल होगा और बहुत ही कमजोर छार होगा अगला पस्थने कि जलिय बिलियन में किसी अमल या छार में क्या परवर्तन होता है तो अमल या छार में क्या होता है किसी जलिय बिलियन में किसी अमल या छार में छार जल में OH-Ion निर्मित करते हैं तो यहीं आपका अप्सन सही हो जाएगा और जो अमल होते हैं H-Ion करते हैं तो निस्किरिय गैस में अपका सही उतर हो जागा हिलियम और अधातुओं का ब्यापक उप्योग निम्में से किसमे होता है तो अधातुओं का ब्यापक उप्योग खाद बनाने के लिए होता है अगला पसने कि कास्टिक सोडा का रसानिक नाम क्या होता है तो क्या है तो कास् CO3 Na2 CO3 होता है और sodium chloride नमक NaCl होता है अगला पसने कि hematology में किसका अध्यन किया आता है तो hematology में hemoglobin का अध्यनिरक्त का अध्यन किया जाता है अगला पसने कि पानी की कमी के करण कोशिका के संकुचित भीती से अलग होने की परक्रिया को क्या कहते हैं तो पानी की कमी के करण कोशिका से संकुचित भीती के अलग होने की परक्रिया को plasmolysis कहा जाता है और हमारे सरीर में वासा संचाइक उतक का नाम बताना है तो हमारे सरीर में वासा संचाइक उतक आपका adipoj उतक होता है कौन होता है एडिज पोज उतक होता है वासा संचैक उतक होता है अगर अपतने की अस्थाई उतको के निर्मान के लिए एक अस्थाई सनचना अकार और किरिया अपनाने की किरिया को क्या कहते हैं तो अस्थाई उतको के निर्मान के लिए एक अस्थाई सनचना अकार और किरिया अपनाने की परकिरिया को क्या कहते हैं तो इसको विभेदन कहा जाता है और पात्वों में सबसे परचुर मात्रा में क्या उपस्तित तत्व होता है तो पात्वों में सबसे परचुर मात्रा में उपस्तित जो तत्व होता है वो आपका कारबन होता है तो चली आगे बढ़ते हैं निमलीकित में से किसने सजीव अस्तुओं के सजीव अस्तुओं में लक्षनों की अनुआन सिक के सिथानतों का पर्तिपादन में योगदान दिया था तो अनुवान सिक्ता का पिदा ग्रेगर जोहान मेंडल को कहा है था इसलिए अपसा नमबर C हो जाएगा सही अगला प्रसन है कि जोक निमली कित में से किस संग से सम्बंदित है तो जोक जो है ना जोक और केचुवा या एनिलीडा गुरूप में आते हैं जबकि मुलस्का में घोंगा सीपी इतियादी आते हैं अगला प्रसन है कि निमली कित में से किस में होमोडोंट डात पाया जाते हैं तो होमोडोंट डात जो पाया जाते हैं या आपका मचली में पाया जाता है अगला पसने कि मनुस्यों के पाचन तंत्र में उत्सरजित अमल कौन सा होता है तो पाचन तंत्र में उत्सरजित अमल होता है HCL होता है ठीक है और सल्फिरुक अमल को गंधक का अमल कहा जाता है अगला पसने कि निमलिकित में से कौन सा रोग बिशानु जनित नहीं यानि बिशानु से नहीं होता है तो तपेदिक जो है न तपेदिक ये आपका जिवानु से होता है जबकि चेचक इन्फिरेंजा और खसरा ये आपका वाइरस से होता है अगला पसने कि 1949 में भरत सरकारदवरा नियुक्त राष्ट्रिय आय समीति का अध्यक्ष निमलिकित में से किसे बनाया गया था तो यह PC महान लोविस राष्ट्रिय थे और इनहीं के जनम पर 29 जुलाइ को राष्ट्रिय सांखिकी दिवस मना जाता है और दिवितिय पंच वर्षी ओजना जो 1956 से 61 ता या PC महान लोविस के ही सिधान्द पर आधारित था और पर्थम हिराल डुमर मोडल पर धारित था अगला पास नहीं कि नेशनल एकेडमी आफ एगरिकल्चर रिसर्च मेनेजमेंट कहा ही सित है अगला पास नहीं कि नेशनल एकेडमी आफ एगरिकल्चर रिसर्च मेनेजमेंट अब का हैदराबाद में इसित है अगला पास नहीं कि निमलिखित कीमत सुचकांकों में से किन सरकार के करमचारियों की महिदूरी में छती पूर्थियतू किसका उप्योग किया जाता है तो या आपका ओदोगी करमियों के लिए उभगता कीमत सुचकांक का पुर्योग किया जाता है